तो कैसे हो मेरे दोस्तों उम्मीद करता हूँ बलकुल मस्त होगे जवर्जस्त होगे अगर आप भी अपने BGMI अकाउंट को बैन नहीं करवाना चाहते हो ना तो आज की इस वीडियो को पूरा ध्यान से देख लो मेरे भाई ठीक है क्योंकि अगर आप BGMI के ओफीसियल डिस् हर पाँच में एक बन्दा यहां पे किवल यही स्क्रिनशौट सेयर कर रहा है ID bann यह देख सकते हो कितने स्क्रिनन्सौट है देखो भाई देख सकते हो आँखों से यह देख सकते हो कितना स्क्रिन्सौट पड़ा है और इनकी ID में देखो गाई एक शूट बगारा पढ़ें किसी-किसी ने तो अभी दो दिन तीन दिन पहले ही एक शूट निकालें ये देखो ये देखो बाई मतलब भाई दो से तीन दिन के अंदर इतने अकाउंट बैन हो गए है कि भाई किवल स्क्रीन सोट ही दिख रहा है मतलब किवल बैन का ही screenshot देख रहा है देख रहा है वो बंदे बैन होने के बाद अपनी ID का लेवल भी दिखा रहा है कि बाई यतनी सामान थी इतनी गन निकाली थी ये सब चीज़े देख रहा है कितना screenshot पड़ा है report section में उसके देखोगे ना media में भाई साव तहलका है और उसक किसी गलती बैन खतम ये समझ लो अभी क्यों हो रहा है कौन से ऐसी पांच गलती हैं जो बंदे करते हैं जिसकी वज़े से आड़ी बैन होती है वो मैं आपको बताने वाला हूँ ध्यान से देख लो मेरे भाई ठीक है इस वीडियो को अगर आपने सही से देख लिया ना तो आ हैक नहीं लगा हमारी आइड कैसे बैन होगी हैक लगाना जरूरी नहीं होता है मैरे अगर आप हैकर के साथ खेलते हो या हैकर की लॉबी में रहते हो मेरे भाई और किसी ने आपको रेपोर्ट मार दिया तब भी आपको बैंट पड़ेगा याद रखा है मेरे भाई ठीक है जरूरी नहीं होता है कि आप सोयम हैक लगाओ तब ही आपको बैंट पड़े ठीक है सेकंड चीज जो सबसे ज़्यादे इंपोर्टेंट है जिसको लोग यूटूब से वीडियो देख देख के ट्राइ करते हैं वो यूसे रिफंड जी आदोस्तो ये भी बहुत बंदे करते हैं पहले परचेस किया फिर यूटूब रिफंड पार दिया आप सुचते आप पैसे भी आ जाएंगे यूसे भी मिल जाएगा दोनों फायदे ही फायदे है अब तो मजए मजए होंगे ठीक है और मजए मजए के चकर में पांच मेंड बाद सीधा आता है दस साल का बेंड फिर होते हैं सजे सजे चालो ठीक है तो यह चीज नहीं करनी है मेरे भाई ठीक है ना ही आपको hacker के साथ खिलना है ना ही UC refund करना है तीसरी चीज login logout जी आँ दोस्तों अभी क्या हो रहा है कि server error वाला problem जो चल रहा है आपको पता है BGMI में जब से 3.4 का update आया है तो बहुत जादा यह problem देखने को मिल रहा है server वाला ठीक है तो उसकी वेज़े से होता क्या है कि बंदे अपनी ID को logout करते हैं फिर दुबरा से login करते हैं फिर login करते हैं फिर login करते हैं फिर game खेलना चालो करते हैं तो यह चीज आपको बार बार नहीं करने हैं क्योंकि मैंने अभी एक दू ऐसे दोस्तों देखें जिनका login लागाउट से केवल बैन हो गया और एक दू दिन का बैन नहीं सीधा 10 सल का बैन काम खताम जाओ भई यह login लागाउट करते रहो काम खताम टाटा बाई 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 जो सबसे जादा गलती होती है और यह गलती करने के बाद बंदे जानते हो का कमेंट करते बाई मैंने तो कोई है कि यूजी नहीं किया मैंने तो कोई गलती करी ही नहीं है फिर भी आईडी बैन हो गई तो यह चीज जो होती है वो होती है दूस्तों ग्लिच जिसको तो बैन होएगी होएगी बहुत सारे ऐसे यूटूबर होंगे जो आपको ट्रिक के नाम पर ग्लिच पकड़ा देते हैं और आप उस ग्लिच को यूज करते हो और आपकी आईडी में सीधा बैन लग जाता है क्योंकि वैए जो ग्लिच और ट्रिक होती है ना हिनको यूज करने के बाद बन्दे बहुत किल करती है करतेगा रिपोर्ट और रिपोर्ट जैसे ही किया आपके तो एल लग गए समझ लो कोल मिला किए क्योंकि भाइया बीजी हमाई वाले साफ कहते हैं बग ग्लिच यूज करना अलाउड नहीं है अगर आपने यूज किया तो आपके लगेंगे ही लगेंगे मेरे भाई ठीक है त उसके बाद सबसे इंपोर्टेंट चीज जो इस समय बंदे बहुत ज्यादा यूज करते हैं वह है टाइम लिमिट की प्रॉब्लम जैसे 6 गंटे का टाइम खतम हो जाता है ना उसके बाद बंदे बीपिन लगाते हैं जुगार डोंड़ दें यूटूब में जाके और वहा प्रॉटी सी गलती करी बिल्कुल चोटी सी गलती करी बस खतम क्योंकि भाई जो बीपिन होता है वो थर्ड़ पार्टी एप होता है ठीक है अब जैसे आपने उसको लगाया तो थर्ड़ पार्टी का मैसेज वहां पे आएगा और सीधा खटाक से आपके आईडी पे 10 साल का बैन लगेगा तो मतलब बिल्कुल जहना आ जाओ गया अरे भाई ये क्या हो गया हाँ तो दोस्तों कुछ ऐसे भाई लोग होंगे जो ये बोलेंगे कि भाई हमने ये पांचो गलतियां नहीं करी है फिर भी हमारी आईडी में बैन आ गया तो दोस्तों अभी हो क्या रहा है कि जब से 3.4 का अपडेट आया है उसके बाद से अभी बहुत सारा गेम के अंदर प्रॉब्लम चल रहा है जिसकी वज़े से जो इनका एंटीचीट सिस्टम है वो भी एक्टिवेट है तो ये नहीं डिटेक्ट कर पा रहा है कि आप गलती कियो या नहीं कियो अगर आपको ज्यादा रिपोर्ट पढ़ जाती है तो आपको बैन आ जाता है तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनोंने आईडी लॉग इन तक नहीं करी है समलो लॉग आउट में ही उनके आईडी में बैन आ गया है ठीक है तो ये चीज अगर आपके साथ है और आपको डर लग है कि मेरी आईडी भी ना बैन हो जाए तो आपको इससे बचने के लिए बस सिंपल एक ट्रिक करनी है क्या कि आपको आईडी लाग आउट नहीं करनी है आपको अपने गेम को सीधा बंद कर देना है या फिर बंद करने के बाद नई आईडी आपको बना लेनी है बस और आपको दस दिन के अंदर ये सायद देखने को मिल जाएगा मरे ठीक है क्योंकि अभी दो दिन से इतना एडी बैन हुई है जो जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में दिखा दिया है कि इतना अगर कंटीनूसली पंदरा दिन तक बैन हो गई नहीं तो भाई आदा सर्वर खतम हो जाएगा BGMI का कुल मिला के समझ लो कि अभी ज्यादा तर जो आइडिया बैन हो रहे हैं वो सब कॉंकरर वालों की हो रहे हैं और ज्यादा तर जो अकाउंट बैन हो रहे हैं वो सब बड़े अकाउंट बैन हो रहे हैं छोटे अकाउंट भी हो रहे हैं लेकिन ज्या